Good afternoon of you. आज का वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जो CS Executive के साथ साथ बीकॉम की तैयारी भी कर रहे हैं। अब बीकॉम में आपका एक पेपर है Corporate Accounting के नाम से। जो बच्चे बीकॉम की तैयारी कर रहे हैं, Corporate Accounting का शायद आपका एक सब्जेक्ट वहां पर है, और हमारे CS Executive में भी Corporate Accounting है, चाहे न्यू सिलेबस हो या ओल्ड सिलेबस हो। अब होता क्या है कि जो बच्चा CS Executive की तैयारी कर रहा होता है, Corporate Accounting के जो टॉपिक्स कॉमन होते हैं, मतलब जो सीएस में भी हैं और बीकॉम में भी हैं, उसमें तो उस बच्चे को कोई दिक्कत नहीं आती। सीएस में बढ़िया से वो पढ़ाई करते हैं और बीकॉम में वही टॉपिक्स जो हैं बीकॉम के लिए भी वो उनके कवर हो जाते हैं। मतलब जो बच्चे मुझसे Corporate Accounting या कहीं से भी Corporate Accounting CS Executive के लिए पढ़ रहे हैं, तो उनको बीकॉम के लिए उन टॉपिक्स के लिए तो टेंशन नहीं लेनी होती जो टॉपिक्स यहां पर भी हैं और बीकॉम में भी हैं। लेकिन कुछ ऐसे टॉपिक्स भी हैं जो सिर्फ बीकॉम में है, सीएस में नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पर इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन या फिर अमेलगमेशन। न्यू सिलेबस में valuation of goodwill, valuation of shares नहीं है, लेकिन वो बीकॉम में होता है। तो आप में से वो स्टूडेंट्स जो कि बीकॉम की, अब बीकॉम के एग्जाम्स अब जल्दी ही देने वाले हैं, आपको पता है बीकॉम के एग्जाम्स आने वाले हैं, और वो कुछ ऐसे टॉपिक से परेशान हैं जो सीएस में नहीं है लेकिन बीकॉम में है, तो शायद मैं यहां पर आपकी थोड़ी सी हेल्प कर पाऊं। देखो 2013 का जो सिलेबस था, मतलब आपको पता है कि हमारा इंस्टीट्यूट जो है टाइम टाइम पर सिलेबस बदलता रहता है। हमारा क्या, सीए इंस्टीट्यूट भी बदलता रहता है, उनके भी बदलाव आते रहते हैं। तो जो 2013 वाला सिलेबस था उसमें एक पेपर मैं टेकअप करता था, company accounts and auditing practices. उसका लास्ट बैच हमने रिकॉर्ड किया था 2019 के जून अटेम्प्ट के लिए। ठीक है, आपको भी पता है कि कोविड की वजह से 2013 वाला जो सिलेबस था वो कई बार एक्सटेंड हुआ था। तो 2019 जून में हमने उसको लास्ट रिकॉर्ड किया था और उसकी रिकॉर्डिंग्स मेरे पास पड़ी हैं। अब मुझे लगता है कि मेरे देखो वो किसी काम की है नहीं, शायद आप में से कुछ बच्चों का उससे बेनिफिट हो जाए, तो मैं वो रिकॉर्डिंग्स यूट्यूब पर अपलोड करवा दूंगा। तो आप ना मुझे इस वीडियो में कमेंट करके बताइएगा इस वीडियो में कि आपके कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो सीएस में तो नहीं है लेकिन बीकॉम में है, और अगर मेरे पास उनकी रिकॉर्डिंग्स अवेलेबल हुई तो वो मैं यहां पर इस चैनल पर अपलोड करवा दूंगा, ताकि आपके बीकॉम के एग्जाम्स अच्छे हो जाएं। जैसे मैंने आपको बताया ना, कुछ टॉपिक्स हैं अमेलगमेशन जो अब यहां CS Executive के न्यू सिलेबस में भी नहीं था, ओल्ड में भी नहीं था। ऐसे ही इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन हो गया, valuation of goodwill, valuation of share CS Executive के ओल्ड सिलेबस में तो है, लेकिन वो एमसीक्यू पैटर्न पर है, बीकॉम में तो डिस्क्रिप्टिव पैटर्न है। अगर लिक्विडेशन आपके बीकॉम के एग्जाम में, मैंने बीकॉम का सिलेबस देखा नहीं है क्योंकि बीकॉम के स्टूडेंट्स को मैं पढ़ाता नहीं हूं, लेकिन आ, क्योंकि बीकॉम मैंने तो करी हुई है तो मुझे थोड़ा बहुत याद है कि Corporate Accounting में क्या होता है, और Corporate Accounting में कुछ बदलेगा थोड़ी, जो यहां पर है वो वहां पर भी होगा ही। तो अगर आप किसी टॉपिक से परेशान हैं और आप बीकॉम के स्टूडेंट हैं और आपको लगता है कि ये टॉपिक कवर हो ही नहीं पा रहा, तो अगर मेरे पास उनकी रिकॉर्डिंग्स हुई तो मैं इसी चैनल पर उसको अपलोड करवाना शुरू कर दूंगा।
ठीक है। और अगर आपको कुछ और सजेशन देना हो बीकॉम के एग्जाम्स को लेकर, तो अगर मैं किसी भी तरीके की हेल्प कर पाऊँ यहाँ पर तो मुझे प्लीज़ बताइएगा। इस वीडियो में आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि कौन से टॉपिक्स आपको लगता है कि बीकॉम के लिए आपको परेशान कर रहे हैं। तो जो हमारे उस 2019 जून की जो रिकॉर्डिंग्स हैं, आपको भी पता है अकाउंट्स में एज सच कोई अमेंडमेंट तो आती नहीं है, तो जो 2019 जून की रिकॉर्डिंग्स हैं वो मैं अपलोड करवाना शुरू कर दूंगा, ठीक है। तो प्लीज़ लेकिन अपने बीकॉम के जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं, अगर आप ये वीडियो उन तक भी हेल्प करेंगे सर्कुलेट करने में, क्योंकि अगर देखो आप में से ज़्यादा बच्चों का अगर कोई रिस्पॉन्स नहीं आया इस वीडियो पर, तो फिर मेरे को लगेगा शायद ठीक है बीकॉम के शायद कम ही बच्चे होंगे, फिर हम नहीं अपलोड कर पाएंगे। लेकिन अगर मुझे लगा कि हाँ ज़्यादा रिस्पॉन्स आ रहा है, तो मैं वो वाली रिकॉर्डिंग्स जो हैं जो अवेलेबल हैं, अच्छे से रिकॉर्ड हुआ है, कॉम्प्रिहेंसिवली रिकॉर्ड हुए था वो वाले बैचेस, उस लेक्चर को हमने बहुत अच्छे से रिकॉर्ड किया था, तो वो मैं यहाँ पर जो है अपलोड करवाना शुरू कर दूंगा, ठीक है। चलिए, thank you so very much, take care, bye.